मद्यप्रदेश के उज्जेन जिले के खाच्रोध थाना अंतरगत खाच्रोध वासी पी रहे हैं आमानक इस्तर पानी पीने का पानी अत्य दिखाड ने इसके साथ अन्य केमिकल युक्त पानी जहां पूरे भारत में कोरोना मामारी का प्रकोव जारी है जिसकी मार हरवर्ग उम्र के लोग झेल रहे हैं अस्पताल और शम्शानों में लाशों की कतारे देखने और सुनने को मिल रही हैं प्रकृति द्वारा मानवजाती को समानता के साथ अधिकार के साथ अन्मोल देन जल और वायू की शुद्धता दी है लेकिन उसके लिए आज मानवजाती को तरसना पढ़ रहा है वहीं हमारी सरकार भी हर वर्ग समुदाय को शुद्ध जल देने के लिए वचन बद्ध है लेकिन उस वचन को निभाने में खाचरोद की इस्थानी नगरपाली का प्रशासन खरा नहीं उतर पा रहा है खाचरोद वासियों को इस माहमारी के लौकडाउन में अशुद्ध जल पीना पड़ रहा है जहां पीने के पानी की अधिक हार्डनेस और केमिकल युक्त पानी पीना पड़े तो वहां और भी अधिक शरीर को कंजोर बनाने के साथ बिमारियों को निबंतरन दे रहे हैं नागदा चंबल नदी पर लगे फिल्टर प्लांट से फिल्टर पानी सप्लाई की बात करते हैं तो इस तरह का फिल्टर जिसमें हार्डनेस और केमिकल की मात्रा खत्म ना कर सके स्टील के गीता पर प्रयोग किया गया जिसे कुछ दिन पहले सिंटेक्स की टंकी में डाला गया इसे जब बाहर निकाल कर देखा गया जहां हमारा अनुमान सही निकला जिस उदेश से इसे डाला गया था वह आज आपके सामने हैं जो मानव शरीर को ऐसे रियुक्त पानी पीने से कितने ब्लॉक हो रहे हैं जो शरीर के फेफ्रो को डेमेज करता है और ऑक्सिजन की मात्रा को भी कम कर देता है जब तक मानव शरीर को शुद्ध जल नहीं मिलेगा तो उसकी अंदर से शरीर स्वस्त कैसे रहेगा यह पानी जो हलका मटेला नलो में आता है जिसमें एसिडिटी बेस केमिकल मिला रहता है यही पानी धीरे धीरे जमने पर अपना असली रूप दिखा दिता है खाचरोद प्रशासन को इस और शीग्र ही ध्यान देना होगा अन्यताव वो दिन दूर नहीं कि खाचरोद वासी इस पानी से गंभीर घातक बिमारियों से ग्रसित हो जाएंगे CID News के लिए खाचरोद नागदा से मुरलिदास बैरागी की रिपोर्ट